हेलो दोस्तों, हम हर साल शहीद भगत सिंह का वो शहीदी दिवस मनाते हैं। डॉक्टर हमारे अतुल बल, डॉक्टर उपदेश, रितु कौशिक, हम सब लोग मिलके जो भगत सिंह के फ़ैन हैं, कोशिश करते हैं कि उनके जन्म दिवस पर, शहीदी दिवस पर कुछ यंग जनरेशन से खासतर बात करें कि भगत सिंह क्या थे। इस बार क्योंकि मैं न्यूयॉर्क में हूँ, मैं किसी मीटिंग में शामिल नहीं हो सका, तो सब दोस्तों ने कहा कि भगत सिंह के नाम कुछ अगर आप संदेश या कुछ युवा लोगों को बताने की कोशिश करें तो अच्छा होगा। तो ये मेरा भगत सिंह को सलाम है। भगत सिंह तू जिंदा है, भगत सिंह मरा नहीं है। भगत सिंह एक व्यक्ति नहीं था, भगत सिंह एक विचारधारा है। आज सौ साल बाद भी अगर उनको याद किया जाता है, सल्यूट किया जाता है, तो इसलिए भगत सिंह क्या था, मैंने सोचा आज यंग जनरेशन के साथ, खासकर युवा के साथ शेयर करें, साझा करें। और टाइटल भगत सिंह तू जिंदा है, और ये आज़ाद परिंदों के लिए है। ये भी मैं पहले आपसे अर्ज़ कर दूं कि ये जो गुलाम प्रवृत्ति के लोग हैं उनके लिए नहीं है, वो अपना टाइम ज़ाया ना करें, यहीं पे बंद कर दें। भगत सिंह तो ज़िंदा है, मैं कैसे आपको साबित करके बताने की कोशिश करूंगा। एक बच्चा जो साधारण परिवार में पैदा होता है, वहाँ रेडियो, टीवी, इलेक्ट्रिसिटी तो दूर, टॉयलेट भी नहीं था। साधारण परिवार। हाँ, एक खुशकिस्मती उसकी ये थी कि माँ बाप ने संस्कार ज़रूर दिए। जो स्वामी विवेकानंद ने कहा, only those who live for others are alive. अपने लिए जिए तो क्या जिए, है दिल तुझी ज़माने के लिए। तो संस्कार मिले अच्छे। हिंदी मीडियम से पढ़ा, साधारण परिवार में पैदा हुआ, कोई कॉन्टैक्ट्स नहीं। लेकिन जब प्रोफेशन में आया तो कहते हैं ना, चमत्कार को नमस्कार है। जब प्रोफेशन में आया, लॉ प्रोफेशन में, तो सब बड़े बड़े जो कॉन्वेंट एजुकेटेड और जो भी कहीं के थे, वो सब उसको वकील करते थे कि आप हमारी तरफ से बहस कर दो। तो साधारण परिवार से एक टॉप लॉयर बनना, सारी इंडस्ट्री, टॉप इंडस्ट्री, मंत्री, प्रधानमंत्री, टॉप एम्बेसी, सब उसके क्लाइंट रहे। तो भगत सिंह तो जिंदा है कि कहानी जो है वो बचपन से शुरू होती है। वो बारह साल का था जब उसने स्कूल में नाटक किया भगत सिंह, तो प्रिंसिपल ने और कल्चरल जो कन्वीनर होते हैं उन्होंने उसी को सिलेक्ट किया भगत सिंह बनाने के लिए। तो वो कीड़ा जो चल रहा था वो बारह साल से समझ लो शुरू हुआ।
और आज पचास पचपन साल बाद भी वो कीड़ा उसमें जिंदा है, भगत सिंह तो जिंदा है। तो प्रिंसिपल ने कहा कि वो जो बर्फ़ की सिल्ली पे उसको लिटा के कोड़े मारते हैं, ये सच में है या नहीं, हमारे नाटक में था। तो उन्होंने कहा कि इस पे हम पॉलीथीन, वाइट पॉलीथीन डाल देंगे ताकि स्टेज से किसी को दिखे नहीं और वो छोटा बच्चा बारह साल का बारह बर्फ़ की सिल्ली पे लेटेगा, उसको कष्ट ना हो। तो उसने उस टाइम सोचिए, बारह साल के बच्चे ने अपने प्रिंसिपल को बोला कि अगर मैं बर्फ़ की सिल्ली पे बिना पॉलीथीन के नहीं लेट सकता तो मैं भगत सिंह कैसे बनूंगा? भगत सिंह फांसी पे चढ़ सकता है और मैं थोड़ी देर बर्फ़ की सिल्ली पे नहीं लेट सकता नंगे बदन। तो वो कीड़ा देखिए चलता चलता फिर भगत सिंह जिंदा हुआ। 1979 में जब वो लॉ कर रहा था तो देश के एक हेल्थ मिनिस्टर थे राज नारायण, उस टाइम बड़े पावरफुल थे क्योंकि इंदिरा गांधी ताज़ी ताज़ी हारी थी, ये सब लोग अपना शुरू हो गए थे। तो उसने राज नारायण ने एक बड़ी गंदी ज़ुबान में बोला, हेल्थ मिनिस्टर ने, वो बड़े पावरफुल थे उस टाइम क्योंकि वही इंदिरा गांधी को हटाए थे और जनता पार्टी रूलिंग पार्टी बन गई थी। इंदिरा गांधी उस टाइम पावर में नहीं थी तो वो चमचागिरी नहीं कर रहा। तो राज नारायण ने कहीं ये बोल दिया कि हमारे पास we have enough strength strength and power to arrest Indira Gandhi, और कोई कुत्ता भी नहीं भौंकेगा अगर वो हम इसको अरेस्ट कर लेंगे। तो ये छोटा सा बच्चा लॉ स्टूडेंट, इसको गुस्सा आया कि ऐसे थोड़ी होता है, पावर से थोड़ी अरेस्ट होता है या will power से या स्ट्रेंथ से थोड़ी होता है। तो उसने एक आर्टिकल लिखा बड़ा स्ट्रांग उस टाइम हेल्थ मिनिस्टर के खिलाफ कि मैं कानून का स्टूडेंट हूँ, मुझे पता है ग्राउंड चाहिए होते हैं अरेस्ट के, पावर नहीं चाहिए होती। और ये जो ज़ुबान आप बोलते हो ये कोई ज़ुबान किसी डिसेंट आदमी की नहीं है। Socially accepted standards of decency must be maintain. देखिए भगत सिंह तो जिंदा है और वो अखबारों में छपा, खूब उसको अप्रिशिएट किया गया। एज ए स्टूडेंट ही जब उसी टाइम जनता पार्टी में जब चरण सिंह जी की सरकार गिरी, उन्होंने प्रेसिडेंट को बोला कि पार्लियामेंट डिसॉल्व कर दें, तो उस टाइम जितने भी बड़े बड़े लीगल ल्यूमिनरीज थे, यानी पालखीवाला, राम जेठमलानी, शांति भूषण, तारकुंडे, वो सब ने कहा कि प्रेसिडेंट को प्राइम मिनिस्टर की सलाह नहीं माननी चाहिए और पार्लियामेंट डिसॉल्व नहीं करनी चाहिए, किसी नए व्यक्ति को चांस देना चाहिए। तो उस time as a law student, अब लॉ स्टूडेंट तो अक्सर बड़े बड़े वकीलों की जाकी चमचागिरी शुरू करके वकालत शुरू करते हैं, उसने उस टाइम उन सबके खिलाफ लिखा और प्रेसिडेंट को चिट्ठी दी कि इन सबका ओपिनियन गलत भी है और गलत होने के साथ साथ बदनीयत भी है। सोचिए, इतने बड़े बड़े वकीलों के खिलाफ लिख के, और प्रेसिडेंट ने वही किया जो इस भगत सिंह जिंदा है ने बात करी थी। तो ये उसका जो स्टैंड था, भगत सिंह जिंदा है, क्योंकि भगत सिंह मरा नहीं है।
1984 में वो सिर्फ चार साल थे उसके वकालत में, चार साल का बच्चा था अच्छा वकालत में। उसको पता लगा कि दिल्ली हाई कोर्ट के 24 जजों ने यह फैसला किया था कि दिल्ली को पाँच अदालतें चाहिए। एक अदालत उस टाइम जो तीस हज़ार ही होती थी, एक नहीं पाँच जगह से मुकदमे चलने चाहिए to provide justice at door step, लोगों के दरवाजे पे उनको जस्टिस मिले। लेकिन वो चौबीस जज डरे हुए थे, कुछ जो स्ट्रांग वकील से उनसे डरते थे कि स्ट्राइक कर देंगे, ये कर देंगे, तो उसको फैसले को इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे थे। तो ये चार साल के बच्चे ने भगत सिंह तू जिंदा है आमरण अनशन किया कि जो फैसला आपने जनता के हक में किया उसको कैसे टाल सकते हैं। तो उसके चौरासी घंटे के आमरण अनशन के बाद चौबीस जज दिल्ली के मजबूर हो गए और आज दिल्ली की अदालतें आप देख लें सब जगह हैं, कड़कड़डूमा, शाहदरा, रोहिणी, द्वारका, साकेत, तो दो करोड़ लोग उसका फ़ायदा उठा रहे हैं। तो भगत सिंह तो जिंदा है। फिर 93 में एक गैस कनेक्शन केस हुआ, प्रिया स्वामी, आप उसको सर्च कर सकते हैं। उस पे केस ये बनाया कोर्ट ने, जब कोर्ट में केस आया तो सीबीआई ने बताया कि 300-400 एमपी जो है मेंबर पार्लियामेंट, वो अपने गैस और टेलीफोन कनेक्शन के कूपन बेच देते हैं और ये सप्लाई करता है। तो भगत सिंह जिंदा है ने ये बहस करी कि 400 एमपी अरेस्ट होने चाहिए, ये तो बीच में एक दलाल है बेचारा, मिडिल मैन है, आप गरीब आदमी को अरेस्ट कर ले हो तो रूल ऑफ लॉ क्या है। तो 400 एमपी के अरेस्ट की उसने अपील की जब, तो सीबीआई और कोर्ट के पास कोई ऑप्शन नहीं बचा। उन्होंने कहा ऐसे तो सारी पार्लियामेंट गिरे जाएगी। उन्होंने कहा गिर जाए तो गिर जाए, मैं तो रूल ऑफ लॉ की बात कर रहा हूँ। तो उसने साबित किया, उसको फिर छोड़ा। 400 एमपी को एक यंग बच्चा जब चैलेंज करता है तो लगता है कि भगत सिंह जिंदा है। फिर 96 में आप उसको सर्च करिए, पीवी नरसिम्हा राव कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे, देवेगौड़ा प्राइम मिनिस्टर थे। दो व्यक्तियों पे केस चला, चंद्रा स्वामी, कैलाशनाथ अग्रवाल, इन पे केस चला कि इन्होंने चीटिंग की है, एक लाख स्टर्लिंग पाउंड्स किसी के चीट किए हैं। लखू भाई पाठक कंप्लेनेंट था, लेकिन भगत सिंह जिंदा को पता था कि इसमें नरसिम्हा राव भी इन्वॉल्व है। सीबीआई प्रोसिक्यूट नहीं करना चाहती थी क्योंकि सीबीआई भारत की सरकार जो है नरसिम्हा राव पे टिकी हुई थी। तो भगत सिंह जिंदा ने पहले तो जिरा की उसकी कंप्लेनेंट की, लखू भाई पाठक की, और ये रिकॉर्ड पे लाए, उससे बुलवाया कि मैंने पैसे इसलिए दिए थे कि नरसिम्हा राव ने मेरे को बोला था। तो उसने फिर बहस करी भगत सिंह जिंदा ने कि उसको आप चीटिंग केस में सम्मन कीजिए, और ये हिस्ट्री बनी। नरसिम्हा राव चीटिंग केस में सम्मन हुए फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, और उनके सम्मन होने से देवेगौड़ा की सरकार गिरी। ये साबित हुआ भगत सिंह तो जिंदा है।
फिर 98 में आप देखिए, सुप्रीम कोर्ट के पाँच जजों ने कॉन्स्टिट्यूशन बेंच के एक शॉकिंग फैसला दिया कि पार्लियामेंट में जो लोग बोलते हैं आर्टिकल 105 में उनको इम्यूनिटी होती है, उन पे केस नहीं चल सकता। जो भी बात पार्लियामेंट में करें उसके बारे में केस नहीं चल सकता, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर रिश्वत ली है तो फिर थोड़ी उनको इम्यूनिटी है। तो जब सुप्रीम कोर्ट के पाँच जजों ने कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने ये शॉकिंग जजमेंट दी तो भगत सिंह तू जिंदा है ने आर्टिकल लिखा, पाँच जजों की जजमेंट क्रिटिसाइज की कि ये बिल्कुल गलत है, शॉकिंग है। और आज और 98 में जो उसने आर्टिकल लिखा, आज 26 साल बाद सुप्रीम कोर्ट ने उसी बात को दोहराया जो भगत सिंह जिंदा ने 98 में करी थी कि इनको एग्जेम्पशन नहीं मिल सकती। फिर 2006 में जेसिका मर्डर केस आप देखिए, सर्च करिए, उसमें सेशन जज ने बरी कर दिया जबकि उनके खिलाफ एविडेंस था। तो भगत सिंह जिंदा ने चीफ जस्टिस इंडिया को ओपन कोर्ट में जाके बोला कि ये फैसला गलती नहीं है, बदनीयती से करा गया है। बदनीयती बोलो तो कंटेम्प्ट होता है, लेकिन उसने कहा कुछ नहीं। मैं तो दुष्यंत कुमार जो शायर थे वो लिखते हैं कि अब ये दीवार पर्दों सी हिलने लगी, शर्त लेकिन ये थी कि बुनियाद हिलनी चाहिए। उसको लगा कि इतना बड़ा बेइंसाफ़ी हुई है तो बुनियाद हिलनी चाहिए। और उसके ये कहने के बाद आपको पता है पूरी दिल्ली में, पूरे देश में कैंडल लाइट मार्च और सब जैसिका मर्डर में प्रोटेस्ट हुए। और जो भगत सिंह जिंदा ने बात करी थी, दिल्ली हाई कोर्ट ने वही अप्रूव करी और उन सबको लाइफ इम्प्रिजनमेंट करी, जो लाइफ इम्प्रिजनमेंट सुप्रीम कोर्ट तक बहाल हुई। फिर शिवानी भटनागर केस में 2010 में, जिसमें वो एक आईपीएस ऑफिसर कोई शर्मा इन्वॉल्व था, सेशन जज ने उनको सजा कर दी, लेकिन हाई कोर्ट जज ने छोड़ दिया। तो भगत सिंह जिंदा ने फिर हाई कोर्ट जज के खिलाफ यही सख्त आर्टिकल फिर से लिखा कि ये बदनीयती से लिखा है क्योंकि बुनियाद हिलनी चाहिए। उसको कंटेम्प्ट नोटिस भी हुआ, लेकिन उस हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में एडमिट हुई अपील। 2021 में जब किसानों का आंदोलन हुआ और तीन काले कानून लाए गए, उसने प्राइम मिनिस्टर को एक स्ट्रॉन्ग लेटर लिखा कि छप्पन इंच का सीना नहीं, दिल होना चाहिए। आपने पाप किया है, आपके पास पावर ही नहीं थी, इतने किसान मर रहे हैं और किसान की अगर रिस्पेक्ट नहीं कर सकते तो हर व्यक्ति को हर नवाले में खून दिखना चाहिए। और आपको पता है उसके इस मैसेज के बाद तीनों कानून वापस हुए और सरकार ने माफ़ी भी मांगी।
2021 में ही जब उनके बैचमेट रोहिंटन नारीमन रिटायर हुए तो उनकी रिटायरमेंट के बाद सुप्रीम कोर्ट के पाँच जजों ने जो सुप्रीम कोर्ट के लिए नियुक्तियाँ की, उसमें जस्टिस कुरैशी, जिन्होंने किसी बड़े व्यक्ति को जेल भेजने का ऑर्डर किया था, उनको इग्नोर किया और नीचे से सीनियरिटी में कुरैशी इतने ऊपर थे और उनको सुप्रीम कोर्ट नहीं लाए, तो भगत सिंह जिंदा ने फिर पाँचों जजों की एक कड़ी आलोचना, आज भी यूट्यूब पे मैसेज है, आप देख सकते हैं कि उनको फिर बोला आपने पाप किया है, आपने पूरे जुडिशल सिस्टम को डिस्करेज कर दिया। भगत सिंह तो जिंदा है, स्टैंड लिया हर बार। जब अभी पार्लियामेंट अटैक, जो यंग बच्चे जो पार्लियामेंट में जाके उन्होंने कुछ फुलझड़ियाँ या कुछ ऐसा किया था, तो उसमें भी उसने उनको सपोर्ट किया कि उन्होंने कोई इतना बड़ा जुल्म नहीं कर दिया कि उनको अरेस्ट करे। 96 में, 95, 2000 में दो बार उसने रूल ऑफ लॉ के लिए कि सबके लिए कानून बराबर हो, भगत सिंह जिंदा ने साबित किया। जस्टिस विजेंद्र जैन उस टाइम जो दिल्ली पंजाब हाई हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस रिटायर हुए, वो दिल्ली हाई कोर्ट में क्रिमिनल बेंच पे थे। उन्होंने 368 गरीब लोगों को छोड़ा उसकी पिटीशन पे कि कानून बराबर होना चाहिए, जिसके पास जमानती नहीं है उसको पर्सनल बॉन्ड पे छोड़िए। यही फैसला उसने फिर 2000 में फिर से जस्टिस भंडारी के पास ये स्ट्रॉन्ग प्ली लिया कि गरीब के लिए कानून बराबर नहीं है, जो जस्टिस भंडारी आज इंटरनेशनल कोर्ट में जस्टिस हैं। तो ये दोनों जज जो इतने कंपैशनेट थे, उन्हें रूल ऑफ लॉ की बात करके कि सबके लिए कानून बराबर हो, भगत सिंह तो जिंदा है, फिर सैकड़ों लोग रिलीज हुए। तो दोस्तों आप देखो 15 करोड़ लोगों को फ़ायदा हुआ जब उसने किसानों के लिए बात की, 20 लाख को चैन दिया। वो बिलीव करता है, कहता है मैं तो बिलीव करता हूँ कि फ़िज़ाए अर्श पे उड़ना तो कोई बात नहीं, किसी के दिल में उतरना कमाल है प्यारे। तो अभी उसने बाबरी मस्जिद मंदिर के फैसले पे भी पाँच जजों को जो क्रिटिसाइज़ किया, वो 20 करोड़ मुस्लिम दोस्तों ने तो अप्रिशिएट किया ही किया, लेकिन आम आदमी ने जिसका दिल ठीक है कि 500 साल पहले अगर आप मानते हो कि मस्जिद बनी थी तो फिर आप कैसे गिरा सकते हैं जब आप खुद मानते हो कि मंदिर का कोई प्रूफ नहीं है। तो स्ट्रांगली क्रिटिसाइज़ किया। कोई उसको ये नहीं कि हिंदू राष्ट्र कौन क्या बोले या हिंदू क्या बोलेंगे, मुस्लिम क्या बोलेंगे, वो भगत सिंह तो जिंदा है। दोस्तों एक बात मैं करता हूँ, भगत सिंह जिंदा ये कहता है कि यहाँ लड़के मर जाओ या सड़के मर जाओ, मरना तो सबको है।
आगा अपनी मौत से कोई बशर नहीं, सामान सौ बरस का पल की खबर नहीं। खासतर जो बेरोजगार युवक है, नौकरी भी नहीं है और आप जिंदा दिली से जी भी नहीं रहे हो। जिंदगी जिंदा दिली का नाम है, मुर्दा दिल क्या खाक जिया करते हैं। भगत सिंह बनना बहुत आसान है दोस्तों, भगत सिंह बनो, खुश रहो। और कैसे बात करनी है आपको पता होना चाहिए, जिससे मुकदमा भी नहीं बने और शेम दी नेम भी करो। यहाँ फिर वही है, आप सोच लो, जिंदा दिली से जीना है या घुट घुट के मरना है। अकबर इलाहाबादी लिखते थे कि क्या करें सेठ जी, क्या कारनामे कर गए, पैदा हुए, बीए किया, अफसर बने, शादी की, बच्चे पैदा किए और मर गए। तो आपको उस कैटेगरी में आना है, पैदा हुए और मर गए, कि भगत सिंह जो हमेशा जिंदा रहे, कभी मरे ही नहीं। ऐसे जीना है, ऐसे जीना है। तो मैं बार बार सब दोस्तों को यही कहता हूँ कि आप ऐसा करिए, कितने ही और केस आप यूट्यूब पे जाके देख सकते हैं कि ये भगत सिंह कौन है, आपको एक मिनट में मिल जाएगा। एक और केस मेरे को खट से याद आ रहा है, एक कैंसर पेशेंट ने एक एप्लीकेशन उसको उससे बात करी कि मेरे को कैंसर का डिटेक्ट हुआ है और मेरी तीन महीने की डॉक्टर ने कहा है कि तीन महीने के अंदर अंदर डेथ हो जाएगी, लेकिन मेरी पत्नी जो है मेरे बच्चे को नहीं मिलने दे रही। तो उसने बोला कि भगत सिंह जिंदा ने कि अगर तू नहीं मिलेगा तो मैं वकालत छोड़ दूंगा, I will remove my gown, hang my gown. उसने कोर्ट में जाके एप्लीकेशन लगाई कि इसको अपनी बच्ची से मिलने दिया जाए, इसकी वाइफ को बुला के कहिए। तो कोर्ट ने दो महीने की तारीख लगा दी। तो भगत सिंह ने वहीं पर कोर्ट को बोला कि अगर ये व्यक्ति अपनी बच्ची से मिले बिना मर जाता है तो हम सब जिम्मेवार होंगे। उसका मतलब था कोर्ट भी जिम्मेवार होगी। तो कोर्ट को झटका लगा, कोर्ट ने नेक्स्ट डे की डेट लगाई और वो जाके मिला बच्चा। वो डेथ से पहले उसकी डेथ भी हो गई दो महीने में, लेकिन उससे पहले वो कहता था मेरी अंतिम इच्छा है कि मैं अपनी बच्ची से मिलूं, मेरे को कैंसर का बीमारी है। वो मिला उसको। तो ऐसे बहुत ही केस हैं, बहुत और भी कई केसेस की हम कभी बात करेंगे। आज मैंने सोचा कि क्योंकि इस बार मैं शामिल नहीं हो सका उनके शहीदी दिवस पे, तो खासतर युवा लोगों को एक बार याद कराऊं कि भगत सिंह तो जिंदा है। ये कैसे पता लगता है? जो आनंद पिक्चर में एक डायलॉग था कि आनंद कभी मरा नहीं करते, आनंद मरा नहीं है, इसलिए भगत सिंह मरा नहीं है, भगत सिंह तू जिंदा है। जिंदा दिली से जिए। आपको कुछ भी बात मेरे से सजेशन चाहिए हो, मेरी कोई मदद हो सकती है, सलाह हो सकती है, तो मैं हमेशा भगत सिंह के नाम पे भी, इंसानियत के नाम पर भी हाजिर हूँ, खासकर युवा दोस्तों के लिए। मेरे यूट्यूब मैसेजेस जितने भी यूट्यूब पे देख सकते हैं, मैं ये गारंटी करता हूँ कि जो पाँच सात भी देखेगा तो भगत सिंह बन सकता है। डिसाइड आपको करना है दोस्तों।
कि ज़िंदा दिली से मर जीना है या वैसे घुट घुट के मरना है। जो शायर लिखता है कि दिन कुछ ऐसे गुजारता है कोई, जैसे एहसान उतारता है कोई। सीने में जलन, आँखों में तूफान सा क्यों है, इस शहर में हर शख्स परेशान सा क्यों है। तो परेशानी से जीना है कि ज़िंदा दिली से जीना है, ये आप तय करिए। बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा ईमेल है Ashok Arora two three one zero Gmail dot com. Thank you, bye. Bhagat Singh अमर रहो।